आइपेल बेटिंग केस के सिलसले में ठार्ने पुलिस ने एक्टर अर्वास खान को समंग जारी किया है बीते दिनों ठार्ने पुलिस ने सोनु जालान नाम के एक सिटेवाज को गिरफतार किया सोनु से पूछताच के बाद अर्वास को इस मामले में समंग जारी किया गया 42 वर्षिय सोनु को लेकर खबर है कि वो देश विदेश में सत्यवाजी का गैरकानूनी धंदा करता है इस मामले में पुलिस ने ऐसे ही एक रैकेट का भंडा फोर किया सोनु की गिरफतारी के दो दिन बाद थाने की एंटी एक्स्टोर्शन सेल को एक फोन और डाइरी मिली जिसमें 100 सेकंड भी ज्यादा सिट्टेवाजों के नंबर्ज मौजूद थे इस डाइरी में बॉलीवुद सेलिबर्टीज, नामचीन विल्डर्ज और कॉन्ट्रेक्टर्श के नाम शामिल है अब पुलिस इस डाइरी में मिली जानकारी को सोनु से वेरिफाई करवाने में जुटी है बताया गया कि सोनु बटला के नाम से जाने जाने वाले सोनु जालान ने दुबई में मैच फिक्सिंग की एक मीटिंग भी रखी थी जिसमें सेलिबर्टीज भी शामिल थे अब पुलिस ये पता लगाने में जुटी हुई है कि कौनसी मैच को फिक्स किया गया था अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कॉमेंट और शेय कीजिए ऐसी ही और रोचक खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को थैंक यू अजय को दो वीडियो को वी और उट्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दो समय मुझंगे हमारे बना भाए इस वीडियो के लिए अ कि तो ऑजय के जज़े हमारे आपको आपकोंगे महारे बना टीज़े तो..